जय हिंद दोस्तों, siwan discussion group में आपको स्वागत है। तो आज आपको हम बताएंगे कि जो DGHS है, DGHS field worker है, ठीक है, उसका Rank card जारी होने वाला था, लेकिन कुछ इश्यू के कारण Rank card नहीं आया है, ठीक है। तो आपको हम बताएं कि कब तक result आ जाएगा, यानी कि DGHS का result कब तक जारी हो जाएगा, ठीक है, आप लोगों का फाइनली result कब तक मिलेगा उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। हम फाइनली एक एक्यूरेट डेट बताएंगे कि कब तक आपको डेट मिल जाएगा, ठीक है, और उसका हम साक्ष्य भी दिखाएंगे लास्ट में। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और इसका लाभ उठाइए, ठीक है। देखिए Rank card, Rank card जो है कैसे जारी होगा उसको हम बताएंगे, यानी किसका कितना नंबर रहेगा तो आराम से उसका सिलेक्शन हो जाएगा, आराम से मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, ठीक है। तो उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है, और साक्ष्य के साथ ही बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको, आपको ऑथेंटिक और अच्छा से एनालाइज करके हर एक चीज़ को बताया जाता है, ठीक है। तो बस आप इस पर बिलीव कीजिए। और जैसे अगर आपका आज बता दिया तो इसके बाद आपको आप, क्योंकि आप अपना आंसर की लूट कर चुके हैं, जितना भी आपका एग्जाम हुआ था सबका आंसर की ए, आ चुका है, सब लोग अपना आंसर की लोड कर चुके हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है, तो उसके बेस पे आपको हम बता रहे हैं कि कितना नंबर आपके पास है तो आप आराम से आपका मेरिट लिस्ट में आ जाएगा, अपना ये आपका टेंशन खत्म हो जाएगा। बस आप इसको देख लीजिए, ठीक है। तो इस पीडीएफ को हम अपने टेलीग्राम पे डाल देंगे और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो में हम डाल देंगे, ठीक है। आप जाकर वहाँ पे देख लीजिएगा, लोड कर लीजिएगा, खुद से भी देख लीजिएगा और आ, हम जो बता रहे हैं वो भी देख लीजिए, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं शुरू से। रैंक वन वाला, रैंक वन वाला है, ठीक है, रैंक वन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए किस चीज़ का है आपका है, All India Institute Medical Science New Delhi examination, ठीक है। Result qualify operation, operation theatre assistant इसका है, ठीक है। और देखिए इस, इसी बेस पर होगा, यानी ये सौ नंबर के मार्क्स है, सौ नंबर वाला क्वेश्चन है, ठीक है। और इसी बेस पे ही हर एक चीज़ का रैंक जो जारी होगा इसी बेस के आधार पर होगा, ठीक है। अपना आप मिला सकते हैं, ठीक है। देखिए हम कैटेगरी वाइज सबको बात करेंगे, कैटेगरी वाइज बताएंगे, कैटेगरी वाइज किस में कितना है। देखिए यहाँ पे है एससी कैंडिडेट, कौन सा कैंडिडेट है, एससी कैंडिडेट, ठीक है। और सौ नंबर का टोटल एग्जाम है, ठीक है। सौ में से एससी का कितना है, सतासी आया है, तो उसका रैंक कितना है, थ्री है। रैंक कितना है, थ्री है, ठीक है। एक और देख लीजिए, ध्यान हम पहले समझ लीजिए क्या कह रहे हैं, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख लीजिए ओबीसी है, ठीक है, यहाँ पे ओबीसी है और यहाँ पे ओबीसी है, ठीक है। दोनों देखिए यहाँ पे सौ में से छियासी है तो रैंक फाइव है, ठीक है। और सौ में से बहत्तर है तो रैंक क्या है, रैंक आपका पंद्रह है, ठीक है। कितना नंबर का अंतर है, ठीक है, आपका टोटल नौ नंबर का अंतर है, नौ दस नंबर का अंतर है, ठीक है, दस नंबर का अंतर है। और दस नंबर का अंतर में ही कितना हो गया, देखिए रैंक दस बदल गया, सॉरी यहाँ पे देखिए ये आठ चौदह नंबर का अंतर है, ठीक है। और चौदह नंबर के अंतर में आपका कितना रैंक बदल गया, आपका पंद्रह दस रैंक बदल गया, ठीक है। रैंक यहीं बदल गया, ठीक है। तो अब देखिए मान लीजिए किसी चीज किसी का नंबर आपका कितना है, ए, छियासी है, ठीक है, किसी का रैंक कितना है, छियासी है, और दूसरा कैंडिडेट का भी छियासी है, ठीक है। तो यह रैंक इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो रैंक पर क्या होगा, ये भी आपका रैंक इसका दो है तो इसका भी रैंक क्या हो जाएगा, दो ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या होता है कि सेम नंबर है लेकिन कैंडिडेट कितना हो गया, दो हो गया, ठीक है। तो ऐसे रैंक जारी होता है, ठीक है। अब देखते हैं हम ई डब्ल्यू एस का थोड़ा देख लेते हैं। ई डब्ल्यू एस का, ई ई डब्ल्यू एस में कितना है, चौहत्तर, चौहत्तर में तो रैंक कितना है आपका दस है, ठीक है। थोड़ा सा एक और देख लेते हैं, थोड़ा नीचे कर लेते हैं हम इसको, ठीक है। यहाँ हम देख लीजिए देश, अब देखिए इसका 85 है, कितना है 85 है, तो रैंक कितना है, छः है, कितना का अंतर है आपका, तो आठ नंबर का अंतर है, ठीक है। आठ नंबर में और चार रैंक खसक गया, ठीक है। वहाँ पर देखिए कि चौदह में दस खसका और आठ में कितना खसका, चार खसका, ठीक है। तो आपको इस तरह अगर देखिए सौ नंबर में यहाँ पे फाइनली रिजल्ट आपको यहाँ से रैंक वन से मतलब नहीं है, ठीक है, आपका अपने सिलेक्शन से मतलब होना चाहिए कि देखिए अगर आप सौ नंबर के एग्जाम है, सौ नंबर में, तो सौ नंबर में आप देखिए अब सौ नंबर में अगर आप सत्तर प्लस अगर इसकी रेशियो हो रहा है, सत्तर प्लस सत्तर प्लस आपका आंसर की में सही हो रहा है, तो समझिएगा आपका फाइनली रिजल्ट आराम से होगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो ऐसी इसी बेस पे दिया गया है, ठीक है, क्योंकि देखिए रैंक क्या होता है ना कि जैसे मान लीजिए कि हम बताएं नहीं कि मान लीजिए कि हमारा अस्सी नंबर है, ठीक है, और दूसरा एक और कैंडिडेट उसका भी अस्सी नंबर है, तो इसका चार है तो इसका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। मतलब अगर नाम वाइज होगा, मान लीजिए कि हमारा ए से तो हमारा ऊपर हो जाएगा, उसका बी तो नीचे हो जाएगा, ठीक है, ऐसे होता है। तो ये दो एक नंबर के दो कैंडिडेट हो गए, ठीक है, एक ही नंबर में दो कैंडिडेट हो गए, दो Rank card जारी होगा, ठीक है। तो ऐसे होता है, ठीक है। तो अगर आप फाइनली देखिए, फाइनली अगर आप सत्तर स्कोर कर लेते हैं सौ में से, क्योंकि देखिए एग्जाम इस बार एग्जाम इस बार थोड़ा सा इजी हुआ था, तो कट ऑफ भी वाकई है कि वह ज़्यादा जाएगा, ठीक है, क्योंकि पेपर इजी था। मैथ का पेपर आप लोग देखे थे, मैथ का पेपर भी इजी था, ठीक है। तो जो लोग स्कोर और उसमें चार या पाँच क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड था, तो जो लोग स्कोर अच्छा किए होंगे वो लोग उनका रिजल्ट आराम से होगा, क्योंकि पेपर इजी था, सब लोग स्कोर बहुत अच्छा से किए हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका rank card. O B C, S C, S T, S C और ई डब्ल्यू एस को हम बता दिए कितना कितना रैंक गया है, कैसे जारी हुआ, ठीक है। और हम फाइनली रिजल्ट की बात करें तो फाइनली रिजल्ट आपका Rank card जारी होने वाला था, लेकिन कि कुछ इशू के कारण नहीं हो पाया। लेकिन इस मंथ में दिसंबर, दिसंबर में आपका अंत तक, दिसंबर अंत तक आपका आराम से इसका रिजल्ट जारी होगा, ठीक है। आपको परेशान नहीं होना है, दिसंबर तक आपका इसमें इसका Rank card जारी हो जाएगा, ठीक है। आपको परेशान नहीं होना है, एक या एक सप्ताह के अंदर आपका जारी कर देगा, ठीक है। तो जि-, जिसका क्योंकि आप लोग आंसर की लोड कर चुके हैं तो उसको सिर्फ क्या करना है, सिर्फ अपना सबका Rank card जारी करना है, तो बहुत जल्द ही जारी हो जाएगा, ठीक है। तो हमको लगता है कि एक सप्ताह समय ले लेगा आपको जारी करने के लिए, तो एक सप्ताह में हो ही जाएगा। और जैसे उसका अपडेट आता है तो आपको हम बताएंगे। तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा।